अक्बर ने महाराना प्रताप को मुगल पर्चम के अधीन रहकर आधे भारत पर राज्य करने का प्रस्ताव दिया। परन्तु महाराना प्रताप को मुगलों के नीचे राज्य करने से अच्छा मेवाड पर स्वाभी मान से राज्य करना लगा। तो चलो हम महराना प्रताप के बारे में कुछ facts जानते हैं महराना प्रताप के पिता का नाम राजा उदै सिंग था राजा उदै सिंग की एक या दो नहीं बलकि 20 पत्नियां थी जिन से उन्हें 33 बच्चे हुए जिन में से एक महराना प्रताप भी थे छोटी आयू से ही महराना प्रताप में ऐसे कई गुण दिखाई देते थे जो की एक महान राजा में होने चाहिए ना केवल दरबार के लोग बलकि राज्य की जनता भी यह मानती थी कि उनके लिए आने वाले सुयोग्य राजा महराना प्रताप ही हैं परन्तु राजा उदै सिंग ने अपने किसी अन्य पुत्र को युवराज नियू किया जिससे की जनता दुखी हुई राजा उदै सिंग का देहांत हुआ तो उन्होंने अपनी पसंदीदा पत्नी के पुत्र जग्माल को उत्राधिकारी बनाया और अपने पसंदीदा और राजा बनने के सबसे जादा योग्य राजकुमार यानि की महाराना प्रताप को राजा बनाया उस समय अकबर ने भारत के अधिकतर हिस्सों पर कबजा कर रखा था भारत के कई हिस्सों पर हमला करके कई राजाओं को अकबर ने अपने अधीन कर लिया था बचे थे तो सिर्फ महाराना प्रताप सिंग, मेवार जिस पर महाराना प्रताप का साशन था उसे अकबर हर हाल में कबजाना चाथा था क्यूंकि मुगलो द्वारा किये व्यापार का रास्ता मेवार से होकर गुजरता था अकबर ने महाराना प्रताप को मुगल पर्चम के नीचे आने के लिए हर प्रकार का प्रोलोबन दिया था अकबर ने महाराना प्रताप सिंग को आधे भारत पर राज्य करने तक का प्रस्ताव दिया था परन्तु महाराना प्रताप ने भीक में मिला आधा भारत नहीं बलकि स्वाभी मान चुना महाराना प्रताप सिंग के इनकार से परिशान होकर अकबर ने युद का रास्ता अपनाया फिर हुआ महाराना प्रताप सिंग और मुगलो का हल्दी घाटी का युद हल्दी घाटी में मुगलो का नेतरित्व कर रहे थे मान सिंग मुगलो को सफलता तम मिली जब मेवाड की फौस का प्रमुक हाती राम प्रसाद का महंत एक तीर से मारा गया मेवाड के हाती पर मुगलो का एक महंत बैठा और हाती को मुगलो की तरफ ले गया युद में चेतक पर सवार महाराना प्रताप मुगलो की सेना के प्रधान मान सिंग जो की हाती पर सवार थे के सामने बड़ी वीरता से आई महाराना प्रताप ने अपने भाले से मानसिग के हाती के माहंत पर हमला किया और उसकी मृत्युटि और которого कि Patrol वाकुकर भागा मंत्रियों ने राजा को सलहा दी कि इस समय उनका युद्ध भूमी छोड़कर चले जाना ही सबसे उचित उपाय है। महाराना प्रताप को बचाने के लिए चेतक घायल होते हुए भी हवा की कती से भी तेज भागा। और मुगलों की सेना से महाराना प्रताप सिंग को बचाने के लिए चेतक ने उची खाय से छलांग लगाई। महाराना प्रताप को सुरक्षित स्थान पर पहुँचा दिया। दिल के दोरे से चेतक की मृत्ती हो गई। ऐसा कहा जाता है कि एक अच्छा घोड़ा वही होता है जो सवार की मन की बाते जानता हो। चेतक एक अच्छा वफादार घोड़ा था। हवा की गती से भाग कर महाराना प्रताप की जान बचाई। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें।